नमस्कार दोस्तों, मैं vinay singh एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल मनी मैटर्स में। आज इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि loan कितने टाइप के होते हैं और sbi में आप loan को किस तरीके से ले सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है, आगे तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें दिखाया है, लिखा है type of loan state bank. मैं आपको वो loan बताऊंगा जो लगभग सभी बैंक देते हैं, पर स्पेशली स्टेट बैंक को मैं रेफ़र कर रहा हूँ। तो देखिए, स्टेट बैंक जो बता रहा है एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट और ये बैंक है जो अपने कस्टमर्स को विभिन्न प्रकार की सर्विसें प्रोवाइड करता है। इन्हीं सर्विस का जो उनके कस्टमर आनंद लेते हैं, जैसा कि फिक्स डिपॉजिट हो गया, सेविंग और करंट अकाउंट हो गया, और ये loan भी प्रोवाइड करते हैं। sbi जो है अपने भारत की सबसे बड़ी पब्लिक सेक्टर बैंक है, पीएसयू बैंक है गवर्नमेंट की, और इसमें बहुत सारी स्कीम्स चलती हैं जिसके लिए जो जो भी इसके कस्टमर हैं उनको अप्लाई करना पड़ता है। और एक और बताता हूँ, अगर आप इसके कस्टमर नहीं हैं तो भी आप इसको इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब जिसमें मेनली जो loan होते हैं वो personnel loan होता है, home loan, auto loan, education loan, loan against property, और भी कई तरीके से loan होते हैं, जैसे gold loan वगैरह। अब आपको मैं ये बताता हूँ कि जो इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, जो बैंक रिकवर करता है अपने कस्टमर से या फिर जो भी इंडिविजुअल अप्लाई करता है उससे, वो हर loan के ऊपर अलग अलग तरीके का परसेंटेज होता है, आरओआई उसकी अलग अलग होती है। पर एक चीज़ ज़रूर है कि sbi में या फिर और भी किसी पीएसयू बैंक में आप जाएंगे तो अगर औरतों को, वुमेंस के लिए जो loan है उसमें कुछ ना कुछ इंटरेस्ट इंटरेस्ट रेट में कट रहता है। तो आप ये ध्यान में रखिए, अगर आपके घर में कोई वाइफ है या मदर है आपकी, तो आप उनके लिए अगर अप्लाई करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहता है आपके लिए। अब देखिए, मैं आपको बताता हूँ कुल की loan होते कौन कौन से हैं। अब personnel loan, personnel loan में कई loan आ जाते हैं, पर इसका जो है ये लगभग मांग माना जाता है कि सबसे महंगा loan यही होता है personnel loan, और इस तरीके के loan से बचना चाहिए। पर फिर भी अगर आपको ज़रूरत है तो personnel loan देने में सारी आज की डेट में सभी बैंकें हैं वो तुरंत personnel loan प्रोवाइड कर देती हैं। और इवन अगर आप एक लिमिट ये दो या चार लाख रुपए का personnel loan लेते हैं तो ये आपको विदाउट किसी पेपर के, पेपर वर्क के भी मिल जाता है, सिर्फ आपको एक पैन कार्ड सबमिट करना पड़ता है। देखिए, तो मैं बता रहा हूँ, इसका जो अमूमन sbi में रेट है वो साढ़े बारह से पंद्रह परसेंट के पर एनम के हिसाब से है। यानी कि अगर आप एक लाख रुपए लेते हैं तो आपको साढ़े बारह से पंद्रह रुपये पचास पैसे तक हर साल देना पड़ेगा इसके लिए। और इसमें जो पैरामिलिट्री और इंडियन कोस्ट गार्ड के जो जवान हैं उनके लिए इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम भी है, उनको पॉइंट जीरो फाइव परसेंट की छूट है तो और मैक्सिमम उनको तेरह परसेंट तक देते हैं। तो ये कुछ फैसिलिटीज़ है जो इंडियन पैरामिलिट्री और इंडियन फोर्सेस के जवान हैं उनके लिए इस बैंक की तरफ से, क्योंकि उनको इसमें जो एक एमएसपी या पीएमएसपी अकाउंट होता है, पैरामिलिट्री सैलरी पैकेज और मिलिट्री सैलरी पैकेज का अकाउंट, उसके तहत ये रेट ऑफ इंटरेस्ट कम देते हैं, उनकी सारी सैलरी इसी अकाउंट में आती है। अब अगला आता है loan, home loan. Home loan बहुत ही सस्ते रेट पे मिलता है और इस loan के लिए आप SBI में अप्लाई कर सकते हैं और आपको 8.70 परसेंट पे आपको ये loan मिल जाएगा। अमूमन ये अभी जो मतलब SBI की साइट पे तो 8.70 अप्लाई कर रहा है, कर, कर रहा है, पर अगर आप निगोशिएट करते हो, आप वुमेन्स हैं तो आपको और भी सस्ता मिलता है, 8.25 से भी स्टार्ट होता है। पर मैक्सिमम जो अब देखा जाता है कि 8.65 से 9.30 तक ये loan लेती है। ये आप पूछें कि ये loan का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये वरी क्यों करता है, तो इसमें कैटेगरी होती है। अगर आप सिक्योर कैटेगरी में हैं तो आपसे रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा कम होगा, अनसिक्योर से थोड़ा ज़्यादा लेती है बैंक। सिक्योर और अनसिक्योर से मतलब है कि अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो आपको सिक्योर loan की कैटेगरी में एस वन की कैटेगरी में डाला जाता है, और अगर आपका कोई बिजनेस है या फिर आप किसी और तरीके से loan ले रहे हैं तो आपको एस थ्री की कैटेगरी में डाला जाता है, जिसमें कि साढ़े नौ परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो यही है रेट ऑफ इंटरेस्ट वरी करने का। और ये जो अब बात करेंगे कि home loan आपको मिलेगा कैसे, तो home loan जो आपको मिलता है वो आपको कोई किसी फ्लैट के, अपने घर के, या आजकल लैंड परचेज, जो अगर लैंड किसी अथॉरिटी की है तो वो भी आपको अब उसके ऊपर भी आपको ये उसको परचेज करने के लिए बैंक देती है, या फिर कोई ऐसी सोसाइटी जिसके अंदर पे मतलब जो प्लांट सोसाइटी है सब अप्रूवल लिए हुए है, उन सोसाइटी को खरीदने के लिए भी उसमें लैंड खरीदने के लिए दे देती है। वैसे ज़्यादातर बैंकें लैंड के ऊपर ये नहीं देती हैं। अब बात करते हैं education loan. ये ये loan सबसे इम्पोर्टेंट loan है, क्योंकि आप जानते हो कि इसी loan के ऊपर आज की डेट में सब कुछ टिका हुआ है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि education loan में भी कई टाइप के loan होते हैं। इस ये जो loan है इसमें आप देख रहे हैं स्कॉलर loan इसको बोलते हैं। You have got a grade now get the finance. अगर आपको अपनी डिग्री चाहिए तो और उसके लिए मदद चाहिए, किसी भी तरीके से फाइनेंशियल एड चाहिए, तो वो ये बैंक प्रोवाइड करता है। इसको देखिए, इसका मेन किस लिए प्रोवाइड करता है बता देता हूँ। और हायर एजुकेशन, हायर एजुकेशन के लिए loan प्रोवाइड करते हैं और इसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है एट पॉइंट सेवन जीरो से seven ten point seven five होता है। और सेम फीमेल स्टूडेंट्स के लिए भी इसमें पॉइंट फाइव का कंसेशन मिलता है रेट ऑफ इंटरेस्ट में। और ये एक ही और है कि इसका जो अभी बात करेंगे seven eight point seven zero, और ये तो डिपेंड करता है कि आप कोर्स कौन सा कर रहे हैं। अगर आप कोई प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं जैसे कि एम बी बी एस कर रहे हैं या एम बी ए कर रहे हैं, तो इस कोर्स के लिए थोड़ा सा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम मिल जाता है, क्योंकि एक तरह से सिक्योर में मान लिया जाता है कि इसके बाद आपको जॉब नहीं मिलेगी तो आप अर्निंग तो करने ही लगेंगे।
तो इसलिए इस टाइप के जो होते हैं, जैसे सी ओ ए कर रहे हैं तो इसमें जो पैसा खर्च होता है तो उसके लिए बैंक कम loan देती है। और इसमें एक और फ़ायदा होता है कि अगर आप ये loan लेते हैं तो आप जब आपका कोर्स ख़त्म होगा उसके बाद से आपको पेमेंट करना है, तो ये कुछ बेनिफिट्स देते हैं। या फिर अगर आप फादर आपके वगैरह हैं तो अगर वो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर इसमें कुछ फैसिलिटीज़ मिलती हैं। उसके लिए आपको डिटेल्स में चाहिए तो आप SBI के किसी भी नियरेस्ट ब्रांच में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसमें भी कई टाइप के loan होते हैं, जिसमें होता है एक स्कॉलर loan होता है। ये loan जो आपको है कुछ सिलेक्ट सिलेक्टेड जो इंस्टीट्यूट्स हैं इंडिया के अंदर में, जैसे I T, I I M, N I T वगैरह, इसके लिए आपको ये चालीस लाख रुपए तक का स्कॉलर loan मिलता है। ये loan actually M B B S course के लिए भी मिलता है। अब आपको बताता हूँ, दूसरा आता है global advantage loan. Global advantage loan ये जो है ये फुल टाइम रेगुलर कोर्स जो भी फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस में आप करते हैं तो उसमें बीस से डेढ़ करोड़ रुपए तक का ये loan आपको बैंक प्रोवाइड करती है। अब आपको बताता हूँ, एक नेक्स्ट loan है स्टूडेंट loan. ये जो loan है ये आपको इंडिया या बाहर किसी के में भी आपको हायर एजुकेशन करने के लिए आपको मिल सकता है। और नेक्स्ट स्किल loan, जैसे कि उसका नाम है उसी तरीके से आपका कोई वोकेशनल कोर्स या ट्रेनिंग कर रहे हैं इंडिया में या इंडिया के बाहर, तो एक्चुअली इंडिया ही में ये बता रहे हैं इसके, क्योंकि ये जो हमारी प्रधानमंत्री की मुद्रा योजना या स्किल डेवलपमेंट है, इस तरीके से जो भी योजनाएँ हैं तो ये बहुत ज़्यादा उसमें ध्यान दिया जा रहा है, इसलिए स्किल loan एक नया चला दिया है और वो वोकेशनल एजुकेशन के लिए आपको दिया जाता है, जैसे कि आईटीआई वगैरह कर रहे हैं या फिर इसी तरीके से कोई और रिपेयरिंग वगैरह का, मैकेनिक का कोर्स कर रहे हैं, इस तरीके से कोर्स में आपको ये मिलता है इसमें। अब नेक्स्ट होता है loan. अगर आप किसी दूसरे, अगर आपके पास loan है किसी, तो वो उसको भी टेक ओवर करने के लिए भी SBI loan देती है। अगर हो सकता है आपने किसी प्राइवेट बैंक से थोड़ा महंगा loan ले लिया है तो उस loan को भी रिकवर करने के लिए SBI आपको loan देती है, जिसको कहते हैं take over the education loan, उस टाइप का है। उसमें डेढ़ करोड़ रुपए तक का ये आपका टेक ओवर कर लेती है, जिससे कि आपकी ई एम आई रिड्यूस हो जाए। अब ये एक स्पेशल आपको बताता हूँ S B I N R I service loan. ये एक्चुअली SBI ने उन लोगों के लिए खोला जो एन आर आईज़ हैं और वो किसी कारण से अपने घर में आते हैं और उनको बैंकिंग चाहिए, बैंकिंग की नीड्स है, तो वो जो बैंकिंग नीड्स प्रोवाइड करना के लिए SBI ने अपनी एन आर आई सर्विसेज भी खोल रखी हैं। SBI के बाहर भी कई बैंक्स हैं अदर अदर कंट्रीज़ में, तो ये एन आर आई लोगों को भी loan देते हैं। इसका जो है मेन होता है, जैसे वो घर में आए उनको कार चाहिए, loan चाहिए, होम खरीदना है, इसी तरीके से और भी कई चीज़ों के लिए, एसेट्स के लिए ये loan देते हैं एन आर आईज़ को। अब आपको बताता हूँ एक नेक्स्ट loan, अगर ऑटो loan, इसको कार loan के रूप में ज़्यादातर जानते हैं, पर ये ऑटो loan से आप कार ही लेनी नहीं है। अगर आप कोई ट्रक खरीद रहे हैं, टेंपो खरीद रहे हैं या फिर टू व्हीलर खरीद रहे हैं, तो वो सारा ऑटो loan में आपका आ जाता है। और मैक्सिमम इसको अगर आप बात करेंगे तो इसको car loan के रूप में ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि अधिकतर लोग कार लेने के लिए ही इसको लेते हैं। बट ये ऑटो loan है, आप किसी भी तरीके से कोई भी फोर व्हीलर ले लेंगे तो आपको ऑटो loan मिल जाएगा। इसको देखिए, आपको इसको मिलता है आपको सात साल के लिए मैक्सिमम टेनर इसका रखा जाता है और आप सात साल के लिए ये loan ले सकते हैं। और अगर मान देखा जाए तो ये loan आज की डेट में सबसे सस्ता loan यही होता है। इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर ये home loan की बात की बात करें तो सवा नौ परसेंट से पौने दस परसेंट तक करता है। डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट कितनी है। अगर कम loan की रिक्वायरमेंट है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, ज़्यादा अगर पैसा लेते हैं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा। तो ये इसी के ऊपर डिपेंड करता है। अब नेक्स्ट आता है loan अगेंस्ट प्रॉपर्टी। loan जो अगेंस्ट प्रॉपर्टी है उसको मॉर्गेज loan भी बोलते हैं, जिसमें कि आप अगर कोई घर खरीद रहे हैं और या फिर आपके पास कोई घर है ऑलरेडी और आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप उस घर के ऊपर जो loan लेते हैं उसको बोलते हैं loan अगेंस्ट प्रॉपर्टी। ये जो करता है एम सी एल आर के ऊपर डिपेंड करता है, जिसमें one point one one point four five से लेकर तीन परसेंट तक का एक साल का जो है margin cost for funds based lending lending rate, जो आपकी रेट है उसके उसका जो भी कॉस्ट होगा उसका पहले निकाला जाएगा कितने रुपए का आपका ये प्रॉपर्टी है, उसी के अकॉर्डिंग ये loan आपको मिलता है। ऐसा नहीं है कि आपने आपको एक करोड़ की ज़रूरत है और आपने दस लाख का आपके मकान की वैल्यू दस लाख है और आप सोचे कि नहीं आपको एक करोड़ का मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। तो एम सी एल आर के ऊपर ही डिपेंड करता है। इसमें लैंड की कॉस्टिंग निकाली जाती है, उसके बाद जो भी आपका बनता है वो उसी के अनुसार बैंक आपको loan दे देती है। तो ये अब मैं आपको बताता हूँ कुछ और भी loan होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले भी, gold loan, पेंशन loan या क्रेडिट कार्ड एक्सप्रेस loan भी बोलते हैं इसमें SBI में इसको। और ये टूर loan, अगर कुछ लोग जो इससे विदेश वगैरह घूमने जाते हैं तो वो टूर loan भी लेते हैं, तो वो भी है। और किसान क्रेडिट कार्ड हो गया, ये डिस्काउंटेड होता है, ये फोर परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल जाता है। पर ये सारे के सारे जो loan होते हैं ये एक्चुअली नाम इसका कुछ भी हो, पर ये सारे personnel loan के अंदर ही कवर होते हैं। gold loan भी आपका एक तरह से personnel loan है, उसमें आपने अपना गोल्ड रख दिया और आपको मिल गया पैसा, तो वो gold loan है। यही सब है। तो आपको ये बता दिया था। अब मैं आपको बताता हूँ सबसे सरल तरीका, अगर आपको personnel loan चाहिए तो personnel loan लेने के लिए, या फिर आपको home loan चाहिए, या फिर आपको आपका किसी home loan को टेक ओवर करवाना है किसी दूसरे बैंक से आपने ले रखा, तो उसके लिए योनो साइट एक बनाई है SBI ने, बहुत ही बढ़िया साइट है। इसके ऊपर अभी तो इन्होंने कुछ कारण से इसको सस्पेंड कर रखा है, सॉरी सस्पेंड नहीं, इसको मतलब अभी बंद कर रखा है, इसमें ज़्यादा एक्टिविटीज़ हो नहीं रही है। पर अभी भी loan अगर अप्लाई करना तो YONO is the best way where you apply the loan. और अगर वहाँ आप अप्लाई करते हैं तो आपको विदाउट, अगर आपकी एलिजिबिलिटी देख के, क्योंकि बैंक के पास आपका सारा रिकॉर्ड होता है, पेपरलेस लगभग आपको इसमें मिल जाता है loan. और दूसरा है कि अगर इसके बात करें तो ये योनो की किस किस जगह पे यूज़ होता है, तो योनो आपको क्रेडिट कार्ड अगर आपको लेना है, SBI का अप्लाई करना है, तो वो एक प्लेस है जहाँ पे आप SBI के क्रेडिट कार्ड के लिए अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग आप उसको चूज़ कर सकते हैं और वो आपको वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा इंश्योरेंस भी आप यहाँ पे मिल जाता है, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं या म्यूचुअल फंड्स में भी कर सकते हैं, या फिर सिक्योरिटी जो किसको बोलते हैं S B सिक्योरिटी जो है उसमें आप शेयर मार्केट्स में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं और यहाँ पेपरलेस loan आपको मिल जाता है। आप शॉपिंग भी कर सकते हैं यहाँ से इस योनो के प्लेटफॉर्म से और टिकट बुकिंग आईआरसीटीसी की साइट पर जाके इजीली टिकट बुक भी कर सकते हैं। और आपको बताता हूँ, अगर जो SBI की वेबसाइट है वहाँ पे home loan का eight point six zero, car loan का नाइन पॉइंट टू फाइव और personnel loan का इलेवन परसेंट इन्होंने मेंशन किया हुआ है। बट जब आप ये रेट वहाँ अपनी किसी बैंक में कोट करेंगे तो वहाँ आपको इस रेट पे नहीं मिलेगा, जब बल्कि आपकी loan की रिक्वायरमेंट और अमाउंट और आपकी जो भी स्टेटस है सबको देखने के बाद जो भी आपका होगा, एक क्रेडिट सिविल स्कोर भी होता है, वो सिविल स्कोर भी डिपेंड करता है। कहीं ऐसा तो नहीं है आपने किसी पिछली बैंक से किसी से पैसा ले रखा था और उसके बाद आपने उसको पे नहीं किया है, तो वो सारा देखता है और उसके बाद ही आपको loan सैंक्शन होता है। आपको इस वीडियो को के माध्यम से मैंने SBI में loan किस तरीके से लिया जा सकता है, कौन-कौन से loan होते हैं, बताने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये पसंद आया होगा। अगर इसके बाद भी आपके कोई अगर क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, मैं आपके हर क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करूँगा। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो आप इसको, और एक तरीका और है सर्च करने का, आप जो नीचे देखा है यूट्यूब के ऊपर आप Vinay Sengar टाइप कीजिएगा, आपको मैं मिलूँगा सबसे पहले नंबर पे ही। और इस वीडियो को आपको अंत तक देखने के लिए पुनः धन्यवाद।